हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल फर्स्ट क्लास आज की वीडियो में आप ते शेयर करने वाले हूं कि कौन कौन थी डीप नेक वाली ये नेक लाइन आपके सूट के लिए बेस्ट रहेंगी सूट और कुर्ती तो हम सभी पहनते हैं और इसमें आशकल रेडी मेट डिजाइन को सबसे ज्यादा पसंद किया जाने लगा है फेशन के बदलते दोर में भी रेडी मेट से ज्यादा सूट और कुर्ती को हम सिल्वाना पसंद करते हैं इसमें सही neckline को चुनना बहुत जरूरी होता है बात अगर lettuce design की करें तो इसमें gota party design neckline आशकल train में है तो शलीम आपको दिखाती हूँ gota party design की neckline के कुछ खास design साथ ही बताऊंगी इन्हें stylish look देने के आसान tips नमबर वन है floral gota party lace neck design गोटा party में आपको कई सारे design और चोड़ाई वाली lace के collection देखने को मिल जाएंगे आप fancy look के लिए plain या printed suit या कुर्ती में 2-3 layer में lace का इस्तिमाल कर सकते हो इसके लिए आप 2 layer बारी चोड़ाई वाली lace का इस्तिमाल करें और एक layer आप थोड़ी चोड़ी फूलों के design वाली gota party lace को चुन सकते हो इस तरह का design देखने में काफी heavy look देने में मदद करेगा next है V neck design gota party neck line आशकल V neck line को सबसे ज्यादा पसंद किया जाने लगा है इसमें आप पतली lace की जगा पर थोड़ा deep तरह से neck line को design कर सकते हो इसमें आप शोड़ी simple lace का इस्तिमाल करें simple lace को deep तरह से लगवाने से ही आपके simple से कुर्थी और suit look में जान अपने आप ही डल जाएगी इस तरह का look देखने में काफी modern नजर आएगा आप इसे जरूर try करें next है जिगजग गोटबटी neck line design simple से look में गोटबटी वाली neck line बनवाना चाहते हो तो fancy look के लिए इस तरह से आप जिगजग में कुर्थी ये suit के उपरी हिस्ते में lace को लगवा सकते हो देखने में ये काफी modern और stylish नजर आएगा heavy neck design होने की वज़ा से आप चाहें तो इस तरह के suit आप बिना दुपटे के भी style कर सकते हो I hope ये वीडियो आपके लिए helpful होगी friends वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने friends और family के साथ share कीजिए आप चैनल पर नए होत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही क्लिक करें बेल आइकन पर ताकि मेरी आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे thank you guys मिलते हैं next वीडियो में